गूद मॉनिंग तुडेंट्स वेलकम यू तो आवर यूट्यू चैनल परीश्टेडी अनलाइं तोड़े वी एर गोई टो डिस्कस्ट सम्मपोरेंट क्वेस्ट्ट्ट इस क्वेस्ट्ट्ट इस क्वेस्ट्ट बैंक फोर क्लास नाइन्थ तो दैट इस हागिन पार्ट्ट् सब्सक्राइब करांगे लेफ्ट साइड ते आपकी करांगे रैश्निलाइजेशन करांगे left side थे अपप rationalization करना है केंदे नाल multiply करना root 2 plus 1 नाल multiply root 2 plus 1 नाल divide right side same रखनी है यह अपप कुछ नहीं करना a plus b root 2 a अपप सेम रखांगे होँ देखो उपपर a plus b a plus b उपपर की बन गया a plus b a plus b which is equal to a plus b whole square यहाँ पायनू क्या सक्देया a square plus 2ab plus b square उपपर जो identity बनेंगी a plus b the whole square which is equal to a square plus 2ab plus b square तो उपपर की बन गया अपने कोल root 2 दा square plus 2 root 2 plus किया गया 1 दा square अपपा identity अपलाई गीती a square plus 2ab plus b square डिवाइड वेच केड़ी identity अपलाई कर रहे हैं आपा a minus b and a plus b which is equal to a square minus b square अपने कोल की एक पुराँ plus एक पुराँ minus आगया ता की आगया a square minus b square ता अपने कोल दिनॉमिनेटर च की बन गया root 2 दा square minus 1 दा square is equal to a plus b root 2 होँ देखो root 2 दा square root now square cancel हो गया ता 2 आगया इदर की एक पने कोल 2 root 2 1 दा square के ना हो गया 1 डिनॉमिनेटर च root now square cancel ता 2 1 दा square के ना हो गया 1 is equal to की आगया a plus b root 2 द्वारा समझो की गिता में root दे ना हो square की हो गया cancel 2 root 2 सेम आ गया 1 दा square के ना हो गया 1 दिनॉमिनेटर च root दा square के ना हो के 2 रह गया minus same 1 दा square के ना हो गया 1 होँ देखो a वडा 2 ते a वडा 1 टोटल के ना हो गया अपने एकोल 3 plus 2 root 2 divide by 2 चो 1 गया था के ना रह गया 1 is equal to a plus b root 2 जे वडा 2 थे a 1 टोटल के ना हो गया 3 2 root 2 सेम आ गया 2 दे विचो 1 केंसल हो गया 1 रह गया ता अपने एकोल final की बचया अपने कोल final रह गया 3 plus 2 root 2 is equal to a plus b root 2 होंज आपा एनू compare करिये होड़ आपा गी लिखांगे comparing by comparing जेड़ा a यह that is equal to 3 so a दी value किननी आगया अपने कोल 3 second value second is equal that is b under root 2 is equal to 2 under root 2 root 2 ना हो root 2 cancel ता b दी value किननी आगया जेड़ आपा एनू compare कीता a अपने कोल किया rational है rational number rational number ना लिखा जाएगा एवाड़ा की अपने कोल irrational क्योंकि root 2 दी अपने कोल किन्द इरrational हुंद j a आपा rational मान लिए a irrational मान लिए so product of rational and irrational is also irrational तो rational rational दे equal रखा जाएगा and this one is irrational so irrational irrational दे equal रखा जाएगा so एथो a दी value किननी आई 3 ते b d value किन्नी आगी अपने कोल 2 क्योंकि root 2 ना root 2 कि हो गया cancel so b d value किन्नी आई अपने कोल 2 आगया hence a is equal to 3 and b is equal to किन्ना आगी अपने कोल 2 एक question काफी ज्यादा important है जिन्दे वेचा आपा a दी value find करनी है इन्दे नाल दे एक question है तुसी खुद attempt कर सकते हो easy question है under root 11 plus under root 7 divide by under root 11 minus under root 7 is equal to a plus b under root 7 इन्नों खुद solve करके comment box देवे जरूर दसना a दी value किन्नी आएगी नेक्स्ट वीडियो दे वेचा आपा किसे होर क्वेस्टन हो लाक्या होंगे जो काल केडिमी दे एक्जाम ली काफी ज्यादा important है एस ही अपने कोल part number 2 important question question bank the series दे वेच पार्ट नमबर 2 है class 9th दा next video दे वेचा आपा कोई होर question लाक्या होंगे